पूजन के बाद बाबा की सवारी गोपल मंदिर के लिए निकली सवारी मार्ग पर जगा जगा भूद भावन भगवान महांकाल का जम कर स्वागत किया गया अतिश बाजी भी की गई सवारी राद बारा बजे गोपल मंदिर पहुँची यहां बाबा महांकाल और भगवान विश्नु का पूजन किया गया स्रश्टी की सत्ता के हंस्तातरन की परंपरा दोनों देवताओं की माला बदल कर निभाई गई इसे हरी हर मिलन भी कहते हैं सवारी मारपड दोनों और बेरिकेट्स लगाए गए थे श्रद्दालू भगवान महांकाल की सवारी पर पुश्प वर्शा कर रहे थे पूरा माहुल भगवान महांकाल और दोरकादिश के जैकारों से गुंज रहा था कार्तिक शुकल चतुरदर्शी भगवान विश्णू हरी और शिव हर के मिलन का प्रतेख है भगवान महांकाल और दोरकादिश का अद्बूत मिलन देखने के लिए देश भर से आए हजारों श्रद्धालू गोपाल मंदिर के बाहर रात दस बजे से ही मोचुद थे गोपाल मंदिर पहुँचने पर सवारी अंदर लाई गई यहां भगवान शिव को विश्णू के सामने आसीन क्या गया महांकाल मंदिर पदती से द्वार का दिश का पूजन किया गया शिव के प्रिय बिलपत्र और आग की माला भगवान विश्णू को अरपित की गई इसके बाद महांकाल का पूजन कर उन्हें विश्णू की प्रिय तूलसी दल की माला अरपित की दोनों की प्रियवस्तूओं का एक दूसरे को भोग लगाया गया मानने अता है कि इसके बाद भगवान शिव चार महीने के लिए हिमाले परवत पर तपस्या करने चले जाएंगे यह परंपरा वेश्नव और शेव संप्रदाय के समन्वाइक बस सोहार्द का प्रतीक है पोरानिक मानने तके अनुसार देवश्यानी एकादशी से देव उटनी एकादशी तक जगत के पालन करता माने जाने वाले भगवान विश्णू पातालोक में राजा बली के यहां विश्राम करने जाते हैं इसलिए चार महिने तक संपूर्ण स्रष्टी का कारेभार भगवान शियू के पास होता है इसे विश्णु को सोपने का उस्व कार्तिक शुक्ल चत्तुरदशी को मनाया जाता है इसी के साथ मैंने रही है एश्या इसंडिया के साथ हन्यवाद